नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर AJIT NATUROPATH NATUROPATH हमेशा अपना ट्रीटमेंट नेचुरोपैथी चीज़ों से ही करता है। यदि आप खुद का बीमारियों का इलाज खुद से घर पर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखिए। इस वीडियो में बीमारियों का कारण, लक्षण, घरेलू उपचार, घरेलू नुस्खा बताया हुआ है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि वो भी अपना खुद का बीमारियों का इलाज खुद से घर पर कर सकते हैं। वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि आप gallbladder स्टोन का इलाज करवाना चाहते हैं तो आज के जो पेशेंट हैं उनके मन में क्या-क्या बात चलता है। पहला तो बात ये चलता है कि भाई gallbladder स्टोन जो है नहीं निकलता है। सबसे पहली बात, जैसे आप रिपोर्ट करवाएं और आपको पता चले कि मेरे पित्त के थैली में पथरी है, तो आप जिस जहां रिपोर्ट करवाएंगे वही आपको बता देंगे कि gallbladder स्टोन निकलता नहीं, आप इसको ऑपरेशन करवा लीजिए फलाने जगह जाकर के, वो वहीं पे आपको सलाह देने वाले होंगे। उसके बाद यदि आप घर आते हैं तो कुछ लोग बोलेंगे कि बहुत जगह इलाज कराया लेकिन कहीं कोई बेनिफिट नहीं मिला है, इसका अंत एक ही उपाय है कि आप ऑपरेशन करवा लीजिए। गांव आए तब ये लोग बता रहे हैं। तीसरे लोग बताएंगे, तीसरी बात और कुछ कुछ बताएंगे कि यदि आप इसका ऑपरेशन नहीं कराएंगे तो आपका gallbladder फट जाएगा और आप मर जाएंगे। पेशेंट तीन जगह ठोकर खा गया। अब तीन बात उसके दिमाग में आ गया है। पहला, gallbladder स्टोन नहीं निकलता है। दूसरा, रिपोर्ट हुआ जहां हुआ वहीं बता दिया गया कि ये निकलता उकलता नहीं है, ऑपरेशन करवा लीजिए। और गांव में आए तो गांव के लोग कहते हैं कि नहीं नहीं ऐसा कुछ होता नहीं, सभी का ऑपरेशन ही हो रहा है। थर्ड में लोग ये बता दिए कि नहीं भाई यदि ऑपरेशन नहीं कराओगे तो gallbladder तुम्हारा फट जाएगा, तुम मर जाओगे। मतलब इतना बात सुनने के बाद पेशेंट वहाँ नर्वस हो जाते हैं, सोचते हैं कि अब हम क्या करें क्या नहीं करें। अब गलती से किसी डॉक्टर के पास चले भी गए, यदि एलोपैथ के यहाँ जा रहे हैं तो वो तो सीधे कहेंगे कि ऑपरेशन होगा, यदि हेमियोपैथ के पास जा रहे हैं तो वो कहेंगे कि दवा खाइए निकल जाएगा। हेमियोपैथ जरूर कहेंगे, काहे कि उनके पास दवा भी है और सही में निकलता है, इसलिए कि उन्होंने निकाला है तो उनको इस चीज़ का आइडिया है। और सही बात है, हम आपको बता रहे हैं कि हेमियोपैथ के दवा से बहुत सारे लोगों का gallbladder स्टोन निकला है, लेकिन आपको पता नहीं है। हाँ, कुछ ऐसे स्टोन होते हैं जो नहीं निकलते। तो मेरे वीडियो को देखेंगे, पिछले वीडियो में भी बहुत सारे जानकारी दिया हूँ आपको।
लेकिन यदि आप चाहते हैं कि हम अपना इलाज करवाएं तो आप पहले क्या कीजिए, यदि आपका हालात सही है, यदि दुख नहीं है, तकलीफ नहीं है, gallbladder जब स्टोन हो गया है तो किसी तरह का परेशानी नहीं है, तो आप सबसे पहले होम्योपैथ के डॉक्टर से मिलिए, या तो आयुर्वेद के मिलिए, या तो नेचुरोपैथ के मिलिए। आप उनको सारी बात बताइए, वो आपका जो gallbladder का जो स्टोन है निकालने का पूरी प्रयास करेंगे और आप डॉक्टर को सपोर्ट कीजिए, डॉक्टर आपको करेंगे। तो इससे क्या होगा कि कुछ ही दिनों में आपका जो स्टोन है गल करके निकल जाएगा। अच्छा, अब बात रह गया कि यदि आपने दवा कराया और स्टोन नहीं निकला, तो एक चीज़ बताइए कि दवा कराने के बाद स्टोन नहीं निकला तो बाद में पछतावा नहीं ना होगी कि हमको एक बार दवा करा के देखना चाहिए। लेकिन अब थर्टी परसेंट डॉक्टर ऐसे हैं जिन जो कि gallbladder स्टोन पे काम कर रहे हैं और सभी का gallbladder का स्टोन निकालने का प्रयास भी कर रहे हैं आयुर्वेद, नेचुरोपैथ, होम्योपैथ के माध्यम से। लेकिन वहाँ तक आपका पकड़ नहीं है, आपको जानकारी नहीं है। लेकिन जब से हम इस लाइन में हैं, जुड़े हैं, काम कर रहे हैं, और हम भी पहले gallbladder स्टोन पे काम नहीं कर रहे थे, किडनी स्टोन अदर बीमारियों पे भी काम कर रहे थे। लेकिन अगले वीडियो में हम बताएंगे कि हम किस तरीके से इस पे काम करना शुरू किया। हमें भी ये विश्वास नहीं था, हम भी यही मानते थे कि भाई gallbladder स्टोन नहीं निकलता है। लेकिन जब काम करते करते एक डेढ़ साल हमें बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा, मरीज हमारी मदद नहीं कर पा रहे थे, तो फिर धीरे धीरे हम काम करते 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 अनुभव हुआ, तब से हम पेशेंट पेशेंट ही बताने लगे और पेशेंट ही पेशेंट को भेजने लगे कि आप वहाँ जाइए, gallbladder स्टोन आपका निकल जाएगा। तो यदि आपको gallbladder स्टोन है तो घबराना नहीं है, आप नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कीजिए जिनके यहाँ gallbladder स्टोन का इलाज होता है। और यदि कोई आपको नहीं मिल रहे हैं आयुर्वेद का अच्छे डॉक्टर या नेचुरोपैथ का, तो आप होम्योपैथ के डॉक्टर से मिलिए, उनके पास दवा है, वो आपका इलाज सही से कर देंगे और आपका स्टोन निकल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और उन लोगों को शेयर कीजिए जो gallbladder स्टोन से परेशान है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।